और आपको बता दें कि स्मार्ट सिटीज के बारे में, दरअसल स्मार्ट सिटीज के 20 शहरों का ऐलान तो कर दिया गया है, लेकिन क्या कुछ सुविधाएँ स्मार्ट सिटीज के अंदर होंगी और इनको विकसित कब तक किया जाएगा, साथ ही साथ ऐसी क्या सुविधाएँ होंगी बुनियादी ढांचे के मोर्चे पर, यानी कि इंटरनेट कनेक्टिविटी किस तरह की होगी, रोड की सुविधाएँ किस तरह की होंगी, अस्पताल किस तरह से होंगे, ये आपको बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
स्मार्ट शहर के तौर पर विकसित किए जाने वाले पहले 20 शहरों का ऐलान कर दिया गया है। सरकार ने smart city प्रोजेक्ट के पहले चरण के लिए 50,802 करोड़ रुपए के फंड का आवंटन कर दिया है। पहले 20 शहर जो smart city के तौर पर विकसित किए जाएँगे वे हैं उड़ीसा से भुवनेश्वर, महाराष्ट्र से पुणे, राजस्थान से जयपुर, गुजरात से सूरत, केरल से कोची, गुजरात से अहमदाबाद, मध्य प्रदेश से जबलपुर, तमिलनाडु से विशाखापट्टनम, महाराष्ट्र से शोलापुर, कर्नाटक से दावणगेरे, मध्य प्रदेश से इंदौर, दिल्ली से एनडीएमसी, तमिलनाडु से कोयम्बटूर, आंध्र प्रदेश से काकीनाडा, कर्नाटक से बेलगाम, राजस्थान से उदयपुर, असम से गुवाहाटी, तमिलनाडु से चेन्नई, पंजाब से लुधियाना, मध्य प्रदेश से भोपाल।
There is no consideration of the geographical position of the cities as per the, because it's a merit list. National level, 100 cities sponsored by the states. Among the 100 cities, what are the top 20? Because we have to select only 20 as per the mandate. And those 20 cities we have selected without any this thing.
अब आइए आपको बताते हैं कि क्या-क्या सुविधाएँ होंगी स्मार्ट शहर में। इन शहरों के विकास में साफ और बिजली पानी जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर का खास ख्याल रखा जाएगा। साथ ही solid waste management, public transport, IT connectivity, e governance और नागरिक भागीदारी का खास ख्याल रखा जाएगा। smart city में सातों दिन 24 घंटे बिजली और पानी की सप्लाई होगी। 100% घरों में बिजली कनेक्शन होगा और सारे कनेक्शन मीटर से जुड़े होंगे। साथ ही 100% घरों तक वाईफाई कनेक्टिविटी होगी। इसके अलावा स्वास्थ्य के मोर्चे पर हर पंद्रह हजार लोगों पर एक डिस्पेंसरी होगी और हर पचास हजार लोगों पर एक डायग्नोस्टिक सेंटर होगा। परियोजना के अगले चरण में सरकार 40 स्मार्ट शहरों को विकसित करने का ऐलान करेगी। केंद्र सरकार की पूरे देश में ऐसे 100 स्मार्ट शहर विकसित करने की योजना है। अगले पांच सालों में शहरों को विश्व स्तरीय इंफ्रास्ट्रक्चर और अच्छा वातावरण देने की दिशा में हर smart city को केंद्र सरकार हर साल 100 करोड़ रुपए देगी। अरुण शर्मा के साथ ऋषि कुमार, DD News, दिल्ली।